नमस्कार दोस्तों स्वागत है मेरी यूटूब चैनल और इंडिया यामसाल हेल्प्स दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको फोटो एडिट करने बारे में बताऊंगा जिसमें आपको नाम और डेटा फोटो लिखना के लिए बताए दाएगा जो आपको अरार्वी दोस्तों आपको तक जोड़ों करने द दोस्तों माले जी मैं ने दोस्तों की इस बाद आपको थोटो पैस्के करना आपको कॉप्पि करके इसंवर पेस्ट करना आप ठीक है नियुक्ति है करते है और हन्या प्रौटो टीप एस पॉटों के the इसे चोटा हो जाएगा उपर बाले से बड़ा हो जाए तो चोटा कर लेते हैं चलिए उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों यह फोटो और भी के पैटन से नहीं है बट मैंने ऐसे डाला हुआ रेंडरिक बस आपको मैंने इडिट करने सिखाना है मुझे है तो आप देखिएगा कैसे कर रहा हुँ है तो इस चोटा हो गया उसके बाद आपको दुबारा इंसर्ट बजाना है यह इंसर्ट बा अपको यह नाम दे देना है वैसे यह है तो आसिल आम यह इस टूडेंट कुछ नाम दिख देते हैं जैसे की ले लेते हैं अंकीता कुमारी ठीक है अंकीता कुमारी ठीक इसके बाद डेट डालना डेटा फोटो तो 0302 पाबलिक 0 सब्सक्राइब कर सकते हैं अब इसके बाद इसको इसको से राइट लेट कुछ भी क्लिक कर सकते हैं एक इसका दुबारा है इसको अगयों कर दीके उसके बाद आप क्या करियेगा इसको बोल्ट करना ये तो WR c कर सकते हैं कि साइज इसका छोटा बड़ा करना है तो चोटा हो रहा है बड़ा हो रहा है ठीक है जिस साइज में आपको करना चाहते हैं उस साइज में आप कर सकते हैं ने देख लिएगा आपका फोटों कितना बड़ा बनाना है आपको सबसेंच आपना साइज चीज शीक्स कर लिए घाए घाए इस तरह से आपका और आप दिखा जाएगा ठीक है उसके बाद आपको दोस्तों करना क्या है, आपको इसने पीं टूल ओपन करना है ठीक इस निपी टूल के थरू आप इस फोटो को क्रॉक कर लिएगा ठीक है इस निपी टूल मा इसको इसको शेफ करना रहेगा आपको चलिए इसका नान डिगते हैं कुछ भी अंकीता ही था नांकीता अंकीता ठीक है और यह मैंने सेफ कर दिया और यह आपका डिक्ष्टा पर आ गया देख लिजे इस तरह से फोटो सेब हो गया आप इसको अफलोड कर सकते हैं इसकी प्रोपर्टी और साइज चेक कर लिजेगा इसके बाद अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप फोटो में पेंट फोटो में इसमें जाकर आप इसक कर सकते हैं टीके यह सबस Holding अब इसमें कर सकते हैं कि कुछ कर ना होगा तो दोस्तों इस तरह से आप फोटो के डिट कर सकते हैं नाम और डिटा फोटा सकते हैं 1 अभाब कैसा लगा आपको सब्साइब कर द depuis सकथिए गां और आगे अगर आपको किसी तरह का वीडियो अगर चाहिए हो तो मिझे जरूर कमेट बाक्स में लिखेएगा मैं आपको आपके हर तरह की प्रावलों को सॉल्ट करने के लिए त्यार हो किसी भी जहां से रिटी रूनतों ओके धन्यवाद